अच्छा जी, एक और बंदा कोई आया, पता नहीं ये जाली मुझे लग रहा है। हेलो हेलो
हेलो।
हेलो, हाँ जी, क्या हाल है?
जी, आवाज़ आ रही है?
हाँ जी, आ रही है जी।
जी जी, इमादुल इस्लाम बात कर रहा हूँ।
हाँ जी, हाँ जी, इमाद साहब क्या हाल है? क्या बात करेंगे आप?
कैसे हैं आप?
हम तो ठीक हैं जी, आपके सामने।
जी जी, बस टॉपिक प्लीज़ वंस अगेन आप प्लीज़ बता दें, क्योंकि मैंने अभी ये अपना यूट्यूब ऑन किया तो आपकी लाइव स्ट्रीम चल रही थी, तो मैंने कहा चले अ, हम भी कोई अपनी अ,
टॉपिक तो वो है जो आज आज जो हुआ Pakistan में वही टॉपिक है जी, और क्या।
अच्छा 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 अच्छा, ठीक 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 ठीक। नहीं, ये तो बिल्कुल अभी वो मैं देख रहा था, अ, ये इंजीनियर मिर्ज़ा जो हैं उन्होंने भी कम्युनिटी पे अपलोड अपना शेयर की हुई थी बात कि हम बड़े शर्मिंदा हैं मुसलमान, ये जो ये हुआ है ट्रेजेडी हुई है, इंसिडेंट हुआ है। तो बाकी ये कि आप जो हैं, मैं तो बल्कि आपको बताऊं कि कल परसों मैं एक चैनल पर था, मुझे नहीं पता उसका क्या नाम है, तो उधर भी मैं यही बात कर रहा था कि जो है शिद्दत पसंदी ना हो, इल्मी इख्तलाफ को आप रखें और एतक़ादी इख्तलाफ को रखें, मगर ये कि ये चीज़ जो है मुनासिब नहीं है। मेरी एक राय है, बाकी मैं तो ज़ाहिर है एज़ अ मुसलमान बात कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम नहीं दी जो कि जो Pakistan में ये हुआ। तो मेरे बल्कि मैं अकेला नहीं, मैं अकेला नहीं, सिर्फ मैं।
चले, मेरा एक सवाल है आज, एक सवाल है मेरा आज जो मैंने सबसे पूछा है, क्या आप समझते हैं कि तहरीक लब्बैक एक दहशतगर्द जमात है?
जी, मैं अर्ज़ करता हूँ, इसका जवाब देता हूँ, प्लीज़ मैं अपनी बात बात मुकम्मल कर लूँ। तो मैं अर्ज़ करूँगा कि बाज़ उलमा, बाज़ की बात करूँगा, उलमा फिर कहेंगे यार ये एथीस्ट के पास या किसी और के पास गया है, इसने बात क्यों की है। हमारे यहाँ बहुत शिद्दत पसंदी है, सख्ती है थोड़ी थोड़ी बात पर। मा सिवाय ये हमारे एक हैं तारिक जमील साहब, इनमें बहुत नरमी है और इनकी वजह से लाखों करोड़ लोग हिदायत पर आए। अच्छा, दूसरी बात जो आपने सवाल की है, आपका सवाल एक वज़नी सवाल है, नो डाउट, एक आपकी एक यानी कि एक राय है, उसका ये जवाब दूंगा कि अभी तो जो हैं नुमाइंदे जो बल्कि टीएलपी के प्रेसिडेंट हैं साद साहब हैं, तो मुझे एक सहाफ़ी हैं Pakistan में, उनका नाम मैं नहीं लूँगा, इधर स्किप कर रहा हूँ, तो उनसे मैंने अभी राब्ता किया तो उन्होंने कहा जी कि वो जो है इस इंसिडेंट ये ट्रेजिडी हुई है तो इस बात पर डिनाई कर रहे हैं, तरदीद कर रहे हैं। मुझे अब पूरी इंफॉर्मेशन नहीं है चूँकि, तो मैं तो बात करूँगा जी सीधी कि शिद्दत नहीं होनी चाहिए और ये मामलात नहीं होने चाहिए जिसकी वजह से फिर जो है Pakistan जो है आगे मामलात Pakistan के किधर है इंटरनेशनल लेवल पर देखा जाए तो। बाकी आप सुनाएं, आपकी तबीयत कैसी है?
ना हमारी तबीयत तो जी आप लोगों ने जैसी की हुई है वो देख देख के बंदे की तबीयत खराब ही होती है ना कि Pakistan में क्या चल रहा है। तो दूसरी बात यह है कि तहरीक लब्बैक के नारे हर गिरजाघर जलाने पे लगते हैं, हर बंदे को मॉब लिंच करने पे, लोगों को कत्ल करने पे लगते हैं, चाहे मुशाल खान का कत्ल हो, चाहे प्रियंथा कुमारा का कत्ल हो, चाहे गिरजाघर जलाने का हो, चाहे किसी मसले में हो, तहरीक लब्बैक के नारे जी गुस्ताख रसूल की सजा सर तन से जुदा। आज तो बल्कि ये भी नारे हैं, नारे लगे हैं कि तौहीन कुरान की सजा सर तन से जुदा। ठीक है, नारे भी अपग्रेड होते जा रही हैं। यकीन करें कल को ये आप, मैं आपको बता दूं, ये आप मेरी बात लिख लें, कल को ये भी नारा लगेगा देवबंदी की सजा सर तन से जुदा, अहले हदीस की सजा सर तन से जुदा, शिया की सजा सर तन से जुदा, और ये बरेलवी ही लगाएंगे। और यकीन करें एक दिन आप भी उधर ही बैठ के रोएंगे जिधर बैठ के हम रोते हैं। Pakistan के वो लोग जो Pakistan को एक सेकुलर और ऐसा मुल्क देखना चाहते हैं जिधर सब लोगों के बराबर हकूक हों, जहां पे किसी को मजहबी बुनियाद पे अकलियत ना कहा जाए और किसी को मजहबी बुनियाद पे अक्सरियत ना कहा जाए। ठीक है, तो आप भी वहीं बैठ के रोएंगे, फिक्र ना करें आप भी। ठीक है, तारिक जमील साहब पे भी इल्जाम लगते रहते हैं, इंजीनियर पे भी लगते रहते हैं, तारिक मसूद पे भी लगते रहते हैं, गामदी पे भी लगते रहते हैं इल्जाम, और आप पे भी लगते हैं गुस्ताखी के इल्जाम, आप जानते हैं अच्छे तरीके से। ठीक है, लगे हैं कि नहीं लगे बताएं मुझे।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं तो बात यही करूँगा कि ये जो आप बात कर रहे हैं ना कि अहले हदीस के ऊपर इल्ज़ाम लगे, ये तो बात आपने ठीक की है, ये देवबंदियों के ऊपर भी इल्ज़ाम लगे तो बात ठीक की है। बाकी मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ कि मेरा तो क्योंकि सबसे प्यार मोहब्बत वाला मामला है कि नाइन्टी जो है ना जी, बल्कि सेवेंटी परसेंट या एटी परसेंट आप कह लें शिद्दत पसंदी है मकतब है जो फ़िरका बरेलविया में। बाकी जो हैं, हाँ एक बात बताऊँ आपको, आप यानी कि बड़ी अजीब सी बात है और बड़े मज़े की बात है, और आप इस बात को सुन के हैरान भी होंगे। अवाम नास जो पब्लिक है, पब्लिक जो है उनके अंदर एक हारमोनी है, उनके अंदर नरमी हाँ नरमी है, और जो है वो मामलात ठीक लेके चल रहे होते हैं। वो नहीं चाहते हैं कि इस किस्म
तो फिर ये अवाम कहाँ से आए थे जिन्होंने जि, जिन्होंने आज को दस को बीस चर्च जला दिए छोटे छोटे, ठीक है? ये अवाम कहाँ से आए थे?
I don't know इसका मुझे
ये अवाम नहीं थे, ये कौन थे? ये कौन थे? ये मदरसों के तालिब इल्म थे, ये टीएलपी के जो जंगजू कारकुन थे, ये तालिबान ने भेजे थे, अफगानिस्तान से आए थे। कुछ तो कादियानियों पे इल्जाम लगा रहे हैं, ठीक है? ये कहाँ से आए थे लोग? ये कौन थे? ये Pakistan की अवाम नहीं थी?
अब ये तो ये तो तक
खुद सोचे ना हमारे भाई, आप बताएं खुद कि ये पाकिस्तानी नहीं थे सारे, ये क्या इंडिया से आए थे जिन्होंने आज मारा?
नहीं नहीं, इंडिया से नहीं आए थे, ये बात आपकी ठीक है, इंडिया से नहीं थे, मगर ये बात जो है हमारी गवर्नमेंट Pakistan, क्योंकि अभी मैं ट्वीट देख रहा था पीएम साहब का और बाकी जितने भी ऑफिसर्स के ट्वीट्स आए हैं, तो उस पर वो ज़ाहिर ये रिस्पॉन्सिबल स्टेट है। बाकी आ, मैं तो आखिरी बात कह के आपसे इजाज़त चाहूँगा, क्योंकि यहाँ ना लाइट का मसला बहुत हो रहा है हमारे Pakistan में, ये इसे क्या कहते हैं।
वैसे आप, आप एज ए आलम दीन Pakistan की मसीह बरादरी के लिए कोई पैगाम देना पसंद करेंगे?
जी जी, मैं पैगाम देना पसंद करूँगा कि जो है इस किस्म की जो है सख्ती, हाँ अगर किसी में किस कोई ऐसी कोई बात हुई है, मुझे नहीं पता ये मामला क्या है, तो उनसे बैठ कर बात की जाए। मैं तो यही कहूँगा, बैठ कर बात की जाए। Thank you.
वैसे जो Church जले हैं उस पे Pakistan के उलमा को माफी नहीं मांगनी चाहिए?
ये जनाब उलमा जाने, उलमा से मैं तो
नहीं, आप भी तो आलम दीन हैं ना, क्या आप से समझते हैं कि कहीं ना कहीं उलमा फेल हो गए हैं मुसलमानों की तरबियत में और मुसलमान इस तरह के काम करने लगे लगे हैं, तो उलमा को की जिम्मेदारी बनती है कि उन्हें Pakistan की अकलियतों से और आज जो अकलियत के ऊपर जुल्म हुआ है उससे माफी मांगनी चाहिए। तो आप क्या इतनी अखलाकी जुर्रत दिखाएंगे कि आप माफी मांग लें Pakistan के उलमा के बिहाफ पे?
मैं अखलाकी जुर्रत दिखाऊंगा, पर मैं आपको एक मज़े की बात बताऊं। आवाज़ आ रही है?
हाँ जी, हाँ जी, आ रही है, मगर जो हम सुनना चाह रहे हैं उसकी नहीं आ रही।
नहीं नहीं, मैं जो मैं जो मैं सुनाना चाह रहा हूँ, मैं तो अपनी बात पॉइंट ऑफ व्यू से करूँगा। आप देख लीजिएगा कि उस पर स्कॉलर जो हैं वो इस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे देंगे इंशाअल्लाह ताला। जहाँ तक मेरी बात रही तो मैं यही कहूँगा कि बैठ के बात की जाए, that's all.
नहीं, मगर आप ये समझते हैं कि माफी नहीं मांगनी चाहिए इस पे? मुसलमानों की तरफ से किसी शख्स को Pakistan की मसीही अकलियत से माफी नहीं मांगनी चाहिए, इस पे आप ये बात कह रहे हैं, क्योंकि वरना तो आप मांग लेते और शायद चले ही गए हैं, माफी मांगने की बात आई है तो।
जी मैंने तो
तो भाई ये हाल हाल है कि क्या Pakistan में कभी मौलवी बैठ के इस बात पे माफी मांगेंगे कि हमने तुम्हारे चर्च चर्च जलाए, हमने तुम्हारे लोगों को जलाया, हमने तुम्हारी औरतों के रेप किए, हमने तुम्हारे घर जलाए, तुम्हारी बाइबलें जलाई, हमने तुम लोगों पे झूठे ब्लास्फेमी के इल्जाम लगाए, हमने तुम्हारे हकूक तुमसे छीने, तुम्हें हमेशा नीचे दबा के रखा, तुम्हें हमने गंदे काम दिए, कहीं तुम्हारा कोई अफसर लग जाता है तो उसको उसको हम जीने नहीं देते, किसी की तुम्हारी प्रॉपर्टी होती है तो उस पर हम कब्जा कर लेते हैं, हम तुम्हें हर तरह से सप्रेस करते हैं। कभी कोई मुल्ला इस बात पे माफी मांगेगा? क्या Pakistan के वजीर आजम को या Pakistan के Pakistan के होम मिनिस्टर को या Pakistan के सदर को या Pakistan के आर्मी चीफ को, जो इस पूरे मुल्क का डैडी होता है, जो बाप कहलाता है सबका, ठीक है, कभी किसी में इतनी अखलाकी जुर्रत, किसी किसी पुलिस थाने के एसपी में इतनी जुर्रत आई है कि वो किसी अकलियत से माफी मांगे? देखें, मुल्ला से मैंने कहा ना कि माफी मांगो तो मुल्ला पतली गली से निकल गया। क्यों? और किया धरा मौलवियों का ही है, ठीक है, ये सामने से मजम्मत करते हैं, मगरमच्छ के आंसू क्या होते हैं बहाना, वो इन मौलवियों से को पूछे। सामने से मजम्मत करते हैं और मजम्मत भी नहीं करते, यानी इतनी इतने टूटी जुबान से ये मजम्मत करते हैं कि जैसे ये गूंगे हो गए। और माफी मांगना तो दूर की बात है, Pakistan की अकलियतों से कौन माफी मांगेगा? क्या आपको पिछले पिछले पचहत्तर साल से हम आपका खून पी रहे हैं, हम वो भेड़िए हैं जो आपकी बोटियां नोच रहे हैं, मगर आपसे कभी माफी मांगने की जरूरत हम नहीं कर सकते, क्योंकि जिस दिन पहली बार इन्होंने माफी मांग ली ना, इंसान को माफी मांगने के बाद शर्मिंदगी महसूस होती है। जो अपॉलोजी होती है ना, वो करेक्शन का पहला पहली सीढ़ी होती है करेक्शन की, क्योंकि जब मैं किसी बात पे अगर अपोलोजाइज करूंगा ना, फिर मैं उसे करेक्ट करूंगा, मैं अपनी गलती को मानूंगा। यहां तो बंदे ने गलती ना की हो तो फिर वो फिर वो अपोलोजाइज नहीं करता, ठीक है, मगर जहां पे गलतियां की हो, जहां पे लोगों का खून पिया हो, जहां पे लोगों को तंग किया हो, वहां पे फिर माफी मांगनी तो बनती है ना। मगर कभी कोई मुल्ला, गामदी, इंजीनियर, तारिक जमील, तारिक मसूद, अशरफ हिलाली, ठीक है, कोई दुनिया का मौलवी Pakistan का आप देख लें, कभी मर जाएंगे कभी माफी नहीं मांगेंगे Pakistan की अकलियत। तो गामदी भी नहीं मांगेगा, परवेज अगर जिंदा होता तो वो भी ना मांगता, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनके ही खून से हाथ रंगे हुए हैं, ये याद रखिएगा आप बात। यही वो लोग हैं कि माफी मांगने की बात आए तो पतली गली से निकल लेंगे, माफी मांगने की बात आए तो पतली गली से। मैं सोच रहा था कि आज कोई तो मुसलमान आएगा जिससे मैं पूछूंगा कि माफी मांगनी चाहिए या नहीं मांगनी चाहिए, क्या इतने बीस गिरजाघर जलाने पे माफी मांगनी चाहिए या नहीं, पचास घर जलाने पे माफी मांगनी चाहिए या नहीं, करोड़ों की प्रॉपर्टी तबाह करने पे माफी मांगनी चाहिए या नहीं, गरीबों के घरों से उन सरों से उनकी छत छीन लेने पे माफी मांगनी चाहिए या नहीं मांगनी चाहिए, बाइबलें जलाने पे माफी मांगनी चाहिए या नहीं मांगनी चाहिए। आप तो आपका कुरान किसी से गलती से जल जाए और वो पूरी जिंदगी उसका पूरा खानदान माफी मांगता रहे, आप उसे माफ नहीं करते, ठीक है।
आप तो उसको कभी भी माफ नहीं करते। आप तो जब तक उसकी खून का आखिरी कतरा भी उसकी रगों से आप निचोड़ ना लें, उसकी आंखें उसकी खोपड़ी से खींच ना लें, उसकी जुबान उसके हलक से खींच के काट ना लें, तब तक आपको चैन नहीं आता। जब तक लोगों की लोगों के सीने की पसलियों के पंजर में से एक एक पसली ना तोड़ लें, तब तक आपको ये चैन नहीं आता। आपको तो मरी हुई लाशों पे भी तरस नहीं आता। मशाल खान की लाश पे तरस नहीं आया था, प्रियंथा कुमारा की लाश पे तरस नहीं आया था। पिछले साल आपने पागल लोगों को कत्ल किया, पागल लोगों को। जावेद और एक दूसरा और शख्स था जो बेचारा ज़हनी मरीज था, पिछले साल आपने उनको बेदर्दी और बेरहमी से मारा है। ठीक है, ब्लास्फेमी लॉ की बंदूक पे गन पॉइंट पे रख के आप अकलियतों की बच्चियों के रेप करते हैं, आप अकलियतों की लड़कियां उठा लेते हैं। हिंदू हमारे बेचारे, हमारे पाकिस्तानी हिंदू भाई रो रो के मर जाते हैं, उनकी बेटियां उनको कोई वापस नहीं करता। ठीक है, वो रो रो के पागल हो जाते हैं, उनकी बच्चियां दुहाइयां देती हैं अदालतों में खड़ी होके कि हमने अपने मां बाप के पास जाना है। बेगैरत जज उनको दारुल अमान भेज देते हैं या वापस उस खावंद के पास भेज देते हैं जिसके साथ उनकी फोर्स्ड मैरिज या जबरदस्ती जिनके साथ उनकी शादी हुई होती है। मियां मिट्ठू जैसे कंजरों को सरकारी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है, बाजवे जैसे जनरल उसको तहफ़्फ़ुज़ देते थे। ठीक है, इतनी लिमिट थी। तो Pakistan की अकलियतें क्या करें? Pakistan की अकलियतों का क्या मुकदमा है? क्या औकात है Pakistan की अकलियतों की? क्रिश्चियन कम्युनिटी की क्या अकलियत की औकात है? किसी ने कभी माफी भी नहीं मांगी उनसे। किसी किसने माफी मांगी है आज तक? कौन है जिसने माफी मांगी है आज तक? इनको माफी नहीं मांगनी चाहिए? मांगनी चाहिए ना। इतने चर्च जला रहे हो, माफी नहीं मांगनी? सैकड़ों बाइबल्स आपने जला दिया, आपको माफी नहीं मांगनी चाहिए? अगर मुसलमानों में थोड़ी बहुत भी Pakistan के मुसलमानों में शर्म है तो Twitter पे फिर माफी मांगो ना। Twitter पे इस बात की माफी मांगो कि हमने आपके चर्च जलाए, इस बात की माफी मांगनी चाहिए, मगर कोई नहीं मांगेगा। किसी में इतनी इखलाकी जुर्रत नहीं है, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी में भी इतनी नहीं है। ठीक है, कोई भी नहीं मांगेगा। क्यों नहीं मांगेगा? क्योंकि जिस दिन मांग लेंगे इंसान फिर शर्मिंदगी से अपनी गलती को सुधारने की कोशिश शुरू कर देता है। ठीक है, अनअपोलोजेटिक जो लोग रहते हैं, जो अपोलोजाइज नहीं करते कभी भी, जो जो उस पॉइंट तक नहीं जाते, वो कभी भी अपनी गलती को नहीं सुधारते। Pakistan में अकलियतों के हकूक के मामले में फाश गलतियां नहीं की गई, बल्कि बर्बरियत और वहशत से काम लिया गया शुरू से।
ठीक है, मगर कभी भी मुसलमान अगर काफर से माफ़ी मांग ले, इसकी तो हमें तारीख में इस्लामी में कोई मिसाल नहीं मिलती कि मुसलमानों ने कभी काफरों से माफ़ी मांगी हो। काफरों ने बड़े मुसलमानों से माफ़ियाँ मांगी हैं, ठीक है, मगर मुसलमानों ने कभी काफरों से किसी बात की कोई माफ़ी नहीं मांगी, चाहे उनकी बेटियों को लौंडियां बनाया हो, चाहे उनके बच्चों को कत्ल किया हो। बात तो ये है कि हज़रत मोहम्मद को यहूदियों से माफ़ी मांगनी चाहिए थी, और बल्कि आज के मुसलमानों को हज़रत मोहम्मद के भी करतूत के ऊपर माफ़ी मांगनी चाहिए, ठीक है, मगर नहीं मांगेंगे। क्यों मांगेंगे? ठीक है, क्योंकि अल्लाह छोटा हो जाएगा ना जिस दिन ये माफ़ी मांगेंगे।
लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को Patreon पर सपोर्ट कर सकते हैं। Patreon का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।